प्रश्न ग्यारह, यदि किसी वृत्त की दो जीवाएं ए बी और सी डी है, जहां की ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, सी डी बराबर तीन सेंटीमीटर, तो इन दोनों में कौन केंद्र के अधिक निकट है? तो पहले यहाँ पे एक वृत्त बनाएंगे इस तरह से। अब कह रहा है कि यदि किस किसी वृत्त की दो जीवाएं ए बी और सी डी, देखिए यहाँ पे ए लिखेंगे और यहाँ पे बी, जीवा कह रहा है तो ए बी को मिला देंगे एक रेखा यानी एक सीधी रेखा से, तो ये हो गया जीवा ए बी। तो ये ए बी क्या हो गया, जीवा, यानी ये ए बी जो रेखाखंड है इसको जीवा कहेंगे, और जो ए बी वृत्त के परिधि पे है इसको चाप कहेंगे। तो ए बी कितना है, चार सेंटीमीटर, ए बी है चार सेंटीमीटर। अब यहाँ पे लेंगे C D, C D, C D को भी मिला देंगे, सी डी है तीन सेंटीमीटर और यहाँ पे है केंद्र, इस वृत्त का केंद्र है ओ। तो कह रहा है कि यदि किस किसी वृत्त की दो जीवाएं ए बी और सी डी है, जहां की ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, सी डी बराबर तीन सेंटीमीटर, तो इन दोनों में कौन केंद्र के अधिक निकट होगा? तो इन दोनों जीवा में कौन केंद्र के अधिक निकट होगा, यानी केंद्र के निकट, केंद्र के नज़दीक कौन जीवा होगा, चार सेंटीमीटर वाला जीवा या तीन सेंटीमीटर वाला जीवा। तो तो हम यहाँ पे लिखेंगे चूंकि चूंकि वृत्त की वृत्त की बड़ी जीवा वृत्त की बड़ी जीवा छोटी छोटी जीवा की छोटी जीवा की अपेक्षा केंद्र से निकटतर होती है। तो देखिए वृत्त की जो बड़ी जीवा होता है छोटी जीवा की अपेक्षा केंद्र से निकटतर होता है, यानी बड़ी जीवा केंद्र के निकट होगा, क्योंकि सबसे बड़ी जीवा होता है व्यास, वृत्त का व्यास जो होता है सबसे बड़ी जीवा होता है, तो व्यास कहाँ पे होता है, केंद्र से गुजरता है, ठीक है। तो केंद्र के जो नज़दीक जीवा होगा वह सबसे बड़ी जीवा होगा, यानी जो बड़ी जीवा होगा वो केंद्र के क्या होगा, नज़दीक होगा। तो ए बी चार सेंटीमीटर है, ए बी जो जीवा है ये चार सेंटीमीटर है और सी डी जीवा कितना है, तीन सेंटीमीटर है। तो बड़ा जीवा है ए बी, यानी ए बी जीवा केंद्र के अधिक निकट है सी डी जीवा से, ठीक है। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, अतः अतः ए बी जीवा ए बी जीवा केंद्र के अधिक निकट है, केंद्र के अधिक निकट है। तो ए बी जीवा क्या है, केंद्र के अधिक निकट है, क्योंकि ए बी जीवा सी डी जीवा से बड़ा है, इसीलिए वह केंद्र के अधिक निकट होगा। प्रश्न बारह, ए बी बराबर छः सेंटीमीटर और सी डी बराबर एक्स सेंटीमीटर किसी वृत्त की दो जीवाएं हैं। ए बी और सी डी की दूरियां वृत्त के केंद्र से वाई और जेड है, तो निम्नलिखित के उत्तर दें। ए, यदि वाई बराबर जेड तो एक्स बराबर छः या एक्स बड़ा है छः से या एक्स छोटा है छः से, में कौन सही है। बी में है यदि वाई बराबर जेड तो एक्स बराबर छः या एक्स बड़ा है छः से या एक्स छोटा है छः से, में कौन सही है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक वृत्त बनाएंगे।
देखिए इस तरह से एक वृत्त बना लेंगे। तो कह रहा है कि यदि किसी वृत्त की नहीं ए बी बराबर छः सेंटीमीटर और सी डी बराबर एक्स सेंटीमीटर किसी वृत्त की दो जीवाएं हैं, तो यहाँ पे हम ए बी एक जीवा बना लेते हैं, ए बी, और यहाँ पे सी डी। तो ए बी कितना है, छः सेंटीमीटर है, ए बी छः सेंटीमीटर, और मान लेते हैं यहाँ पे इस वृत्त का केंद्र है। ठीक है, अब देखिए केंद्र से ए बी को मिला देते हैं और केंद्र से सी डी को भी मिला देते हैं। यहाँ पे ओ लिखेंगे, केंद्र को ओ से लिखते हैं। तो इस तरह से चित्र बनाएंगे। अब कह रहा है ए बी बराबर छः सेंटीमीटर, ए बी कितना है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ए बी बराबर छः सेंटीमीटर। जीवा ए बी कितना है, छः सेंटीमीटर का है। ये जो ए बी जीवा है ये छः सेंटीमीटर है, और सी डी सी डी बराबर एक्स सेंटीमीटर, सी डी कितना है, एक्स सेंटीमीटर है। तो अब कह रहा है ए बी और सी डी की दूरियां केंद्र से वाई और जेड है। तो देखिए ए बी और सी डी की दूरियां जो केंद्र से है ये वाई है, ये क्या है, वाई है, और ये जेड है। ठीक है, तो ए बी जो है, ए बी जीवा केंद्र से दूरी कितना है, वाई, और सी डी जीवा को केंद्र से जेड दूरी है। ठीक है, इतना दिया हुआ है। अब प्रश्न बारह का ए हल करेंगे। तो ए में कह रहा है वाई बराबर जेड, क्या कह रहा है, वाई बराबर जेड।
अगर y और z बराबर हो जाए तो प्रश्न बारह का ए में कह रहा है कि y जो है z के बराबर है, यदि y बराबर यदि y बराबर z तो x बराबर छः या x बड़ा होगा छः से या x छोटा होगा छः से, ये निकालना है हमें। तो देखिए जब केंद्र से जीवा की दूरी बराबर होगा तो वह जीवा भी दोनों बराबर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि केंद्र से जब दोनों जीवा बराबर होगा तो दोनों जीवा भी क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः तो y z के बराबर है, तो y किसका दूरी है, ए बी का, ए बी जीवा का, तो यहाँ पे लिखेंगे अतः ए बी बराबर सी डी, ठीक है, ए बी बराबर सी डी। तो जब y और z बराबर है तो ए बी और सी डी भी बराबर हो जाएगा। ये क्या है, जीवा है, ए बी और सी डी क्या है, जीवा हो गया, और y हो गया जीवा ए बी का केंद्र से दूरी y है और जीवा सी डी को केंद्र से दूरी है z। तो जब दोनों का दूरी बराबर होगा केंद्र से तो दोनों जीवा भी क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे अतः अब देखिए ए बी छः सेंटीमीटर दिया हुआ है, ए बी कितना दिया हुआ है, छः सेंटीमीटर, और सी डी है एक्स सेंटीमीटर। तो जब ए बी और सी डी दोनों बराबर हो गया तो यहाँ पे लिखेंगे अतः ए बी बराबर सी डी बराबर एक्स बराबर छः सेंटीमीटर। जब ए बी और सी डी दोनों बराबर हो गया है और ए बी है छः सेंटीमीटर और सी डी है एक्स सेंटीमीटर, तो ये दोनों यानी एक्स बराबर छः सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि ए बी और सी डी तो बराबर हो गया है। तो देखिए हम लिख दिए हैं ए बी बराबर सी डी बराबर एक्स बराबर छः सेंटीमीटर, यानी ए बी है छः सेंटीमीटर और सी डी है एक सेंटीमीटर, तो दोनों बराबर हो गया। तो एक्स बराबर कितना आ गया, छः सेंटीमीटर। तो यहाँ पे पूछ रहा था कि एक्स बराबर होगा छः के या एक्स बड़ा होगा छः से या एक्स छोटा होगा छः से, तो इसका उत्तर आएगा कि एक्स बराबर होगा छः, ठीक है। इसका उत्तर क्या होगा, एक्स बराबर छः। तो एक्स बराबर छः आ गया पहला में, बारह का ए में। अब बी हल करेंगे। बी में कह रहा है यदि y बराबर z, क्या कह रहा है, यदि y बराबर z तो प्रश्न बारह का बी में कह रहा है कि y बड़ा है z से, यदि y यदि y जो है z से बड़ा है तो x बराबर क्या होगा, ये पूछ रहा है बी में। यदि y बरा y बड़ा है z से तो x बराबर क्या होगा। तो देखिए y क्या है, y है चाप ए बी, ये माफ कीजिए जीवा ए बी का केंद्र से दूरी y है और जीवा सी डी को केंद्र से दूरी को z से यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो जब जीवा ए बी की दूरी केंद्र से y है तो y z से बड़ा है, इसका मतलब तो दूरी बड़ा होने पे क्या होता है, जीवा छोटा होता है। यानी यहाँ पे हम लिखेंगे ए बी जीवा छोटा होगा सी डी से। देखिए इधर इसका मुंह है तो ये बड़ा कह रहे हैं, इसको y को बड़ा कह रहे हैं, लेकिन जब इसका मुंह इधर हो गया है इसका मतलब ए बी जो है सी डी से छोटा है। इसको इस तरह से पढ़ेंगे, ए बी किससे छोटा है, सी डी से, क्योंकि जब दूरी ज़्यादा होता है जीवा का केंद्र से तो जीवा छोटा हो जाता है। तो देखिए y क्या है, जीवा ए बी का केंद्र से दूरी है, तो जब जीवा का दूरी केंद्र से बढ़ गया है तो जीवा छोटा हो जाएगा, क्योंकि बड़ा जीवा केंद्र के नज़दीक होता है, तो दूरी बड़ा हो गया तो जीवा छोटा हो जाएगा। केंद्र से जब दूरी बड़ा हो दूरी ज़्यादा हो गया है तो जीवा क्या हो जाएगा, छोटा। तो यहाँ पे इस तरह लिखेंगे ए बी छोटा है सी डी से, देखिए छोटा इस तरह से यहाँ पे चिन्ह देंगे, यानी ए बी जीवा सी डी से छोटा है क्योंकि वाई बड़ा है जेड से, यानी ए बी जीवा का जो केंद्र से दूरी है वो ज़्यादा है, इसका मतलब ए बी क्या है, सी डी से छोटा हो गया। तो ए बी कितना है, छः सेंटीमीटर है, ए बी कितना है, छः सेंटीमीटर है, और सी डी है एक्स, ठीक है। ए बी छः सेंटीमीटर दिया हुआ है और सी डी है एक्स सेंटीमीटर, तो ए बी के नीचे ए बी के जगह पे छः लिख देंगे, सी डी के जगह पे एक्स लिख देंगे। तो लिखेंगे अतः x बड़ा होगा, तो पूछ रहा था कि x या तो बराबर छः से हो, x बराबर छः होगा या x बड़ा होगा छः से या x छोटा होगा छः से। तो यहाँ पे x बड़ा होगा छः से, देखिए छः छोटा है x से, इसका मतलब क्या हुआ कि x बड़ा है छः से, तो इस तरह इसका चिन्ह देंगे। ठीक है, x को इधर लिख लेंगे तो चिन्ह इस तरफ का मुंह हो जाएगा क्योंकि x क्या है, बड़ा है छः से। तो b में इसका उत्तर आएगा कि x बड़ा है छः से। तो इस तरह से प्रश्न बारह हल करेंगे।